हाँ तो प्यारे बच्चों, चलिए आज गिनती की कविता देखते हैं, ठीक है। Hindi की गिनती आती है आप लोगों को? तो Hindi की गिनती की कविता आप देखते हैं। सबसे पहले मेरे साथ साथ आप लोग बोलेंगे, ठीक है। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, बनो तुम होशियार, बनो तुम होशियार, ठीक है। आप लोग रिपीट कीजिए। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, बनो तुम होशियार, बनो तुम होशियार। फिर आगे, पाँच छः सात आठ, पाँच छः सात आठ, पूरा करो अपना पाठ, पूरा करो अपना पाठ, ठीक है। नौ और दस, गिनती करो बस, गिनती करो बस, ठीक है। याद हो गया? एक दो तीन चार, बनो तुम होशियार, पाँच छः सात आठ, पूरा करो अपना पाठ, नौ और दस, गिनती करो बस, गिनती करो बस, गिनती करो बस, ठीक है। चलिए अब नंबर poem, English में भी तो आपको गिनती दे सीखना है, ठीक है ना। तो English की गिनती के लिए नंबर नेम क्या है? नंबर नेम नहीं, नंबर का poem, ठीक है। One two three four, open the door, one two three four, open the door, five six seven eight, enter from the gate, enter from the gate, enter from the gate, nine and ten, pick your pen, pick your pen, ठीक है, याद हो गया। One two three four, open the door, open the door, five six seven eight, enter from the gate, enter from the gate, nine and ten, pick your pen, pick your pen, pick your pen. Okay, चलिए अब हम सीखते हैं Hindi के वर्णमाला के कुछ अक्षर, ठीक है। ये इनको कहते हैं स्वर। स्वर यानी इनका हम मात्राओं में प्रयोग करते हैं। चलिए बहुत प्यारे से है, केवल आज चार शब्द हम सीखेंगे, सॉरी चार, आज केवल हम चार अक्षर सीखेंगे, ठीक है। बोलते हैं मेरे साथ साथ बोलिएगा आप लोग भी। अ से अनार, आ से आम, अ से अनार, आ से आम, इ से इमली, ई से ईख। अ से अनार, आ से आम, इ से इमली, ई से ईख। प्यारी ये भाषा तू जल्दी से सीख, जल्दी से सीख, जल्दी से सीख। ठीक है, फिर से आप लोग मेरे साथ बोलिए। अ से अनार, आ से आम, ई से इमली, ई से ईख। प्यारी ये भाषा तू जल्दी से सीख, जल्दी से सीख, जल्दी से सीख। ठीक है, कल हमने क्या वन का ड्राइंग सीखा था। वन से आपने क्या क्या बनाना सीखा था? ट्री बनाए थे, कैंडल बनाया था और बोट बनाए थे। आज चलिए हम टू से सीखते हैं। टू से आप क्या बना सकते हैं ये देखते हैं। ये सबसे पहले इस तरह से बना लिया टू। अब टू से आप इसको खूब बड़ा कर दीजिए, यहाँ पर इस तरह से इसका पंख निकाल दीजिए, ठीक है, और इसकी एक चोंच निकाल दीजिए और एक छोटी सी आंख निकाल दीजिए, और पानी में रहेगा तो पानी बना दीजिए। ठीक है, एक डक बन गया। ठीक है, थैंक यू।